नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? कैसे हैं आप लोग? तो आज आपके बीच आ चुके हैं हम यहाँ पे इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का ओडीआई मैच है। ये कब तक चलेगा समझ नहीं आ रहा है, 2025 आने वाले हैं। अच्छा, वीडियो में एक मिलीमीटर आगे बढ़ने से पहले ये हमारे विनिंग्स हैं जो सब्सक्राइबर हमारे जीतते हैं, 45 हो या फिर कुछ भी हो, टीम एक ही लगा के रिजल्ट आता है, हज़ार टीम लगा के रिजल्ट नहीं आता दोस्तों। टीम एक ही लगाइए, कोई कोई होते हैं जिद में ज़्यादा लगा देते हैं, लेकिन फिर भी रैंक देखिए आप लोग 400 पे, यहाँ देखिए 12,000 जीता है। तो कोई कोई ज़्यादा लगा देते हैं जोश में आके, वरना एक ही टीम से रिजल्ट आता है, इस बात का ध्यान रखना। और यहाँ देखिए कुछ पुराने लीग्स थे जिसके अंदर हमने काफ़ी अच्छा खासा विनिंग कराया है, एक एक रैंक आया है, 800 रुपये जीते हैं, आप देख लीजिए। 10,000 जीते लोग, 20,000 जीते लोग, मतलब हर तरह से विनिंग्स यहाँ पे होते हैं। और रैंक, रैंक तो आप खुद देख लीजिए, आंखों के सामने है आपके। ऊपर में देखिए लोग कितने हैं, 31 लाख, यहाँ देखिए 31 लाख, यहाँ देखिए उसमें दो दो सौ रैंक आया है, यहाँ 800 रैंक आया है, यहाँ आप चेक कीजिए 400 रैंक आया है 54 लाख लोगों में से, यहाँ चेक कीजिए 54 लाख लोग में से 400 पे रैंक आया है, यहाँ 400 पे रैंक आया है 40 लाख लोगों में से। तो अच्छे खासे रैंक्स आते रहते हैं, हज़ारों हज़ारों रुपए लोग जीतते हैं। देख लीजिए, टीम एक ही लगाने का, टीम ज़्यादा नहीं लगाने का, ग्रैंडली खेल रहे हैं, ओनली ग्रैंडली खेले आप, ठीक है। चलिए डायरेक्टली टीम कवर करने चलते हैं। और टीम ऐसा आपको फाइनल टेलीग्राम पे मिल रहा है, तो टेलीग्राम फटाक से ज्वाइन कर लीजिए। टी टेन, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, हर तरह के मैचेस वहाँ पे अवेलेबल हो रहे हैं। और वीडियो को स्टार्टिंग में ही आपको बताना चाहते हैं, एक नया फ़ोन हमने ऑर्डर कराया है, तो अपना जो एक दो तीन दिन बाद जो वीडियो आने वाला है, एक्चुअली दो दिन बाद, दो दिन, आज से दो दिन, मतलब मैं डेट बता दूँ आपको, तीस तारीख के, तीस तारीख का जो वीडियो होगा मोस्ट प्रोबेबली वो अपने नए फ़ोन से शूट होगा। नया फ़ोन लिया है हमने S twenty three, two fifty six G B का, दो सौ छप्पन जी बी का, तो अच्छा खासा फ़ोन है, तो उससे वीडियोस रिकॉर्ड होंगे, अच्छे वीडियो क्वालिटी आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ देख लीजिए, और जोश इंग्लिस है, और इसके ट्रेविस हेड है, डकेट है, हैरी ब्रोक है, Glenn Maxwell, Livingstone, Bethell, Adam Zampa, Josh Hazlewood. तो काफ़ी सारे ऐसे ऐसे प्लेयर हैं जो इस मैच के अंदर खेलने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं पर्सनली कि जितना विनिंग आपने देखा ना दोस्त, जैसे कि आपने विनिंग देखा तो वहाँ पे आपके एक रैंक देखा आपने, आपने ये देखा कि 5 लाख रुपए जीता है लोगों ने, 10 लाख जीता है, वो टेलीग्राम पे हमने डाला है, जाके चेक कर लीजिएगा आप, यकीन नहीं होता तो एक बार टेलीग्राम चेक कीजिएगा, क्योंकि फाइनल टीम टेलीग्राम पे ही मिलेगा, क्योंकि टॉस के बाद कंडीशंस चेंज होते हैं, और कंडीशंस चेंज होते हैं तो जाहिर सी बात है मैच में प्लेयर्स भी चेंज होते हैं। तो इस बात का आप हमेशा ख्याल रखना कि फाइनल टीम जो है वो टेलीग्राम पे ही मिलने वाला है, ठीक है। तो फटाक से ज्वाइन कीजिए, टाइम नहीं है, फटाक से ज्वाइन कीजिए। अब हम लोग कवर कर रहे हैं टी टेन, पहले बता दें आपको टी टेन कवर कर रहे हैं, वहाँ पे आपको टी ट्वेंटी कवर कर रहे हैं, ओडीआई कवर कर रहे हैं, जैसे ये ओडीआई है तो इस कवर कर रहे हैं, तो हर एक मैच कवर कर रहे हैं। जो पहले इन्फो में हम दे देते हैं कि यहाँ इस मैच को कवर करने वाले हैं, और जिस मैच के बारे में बात नहीं करते उसको कवर नहीं करते हम, क्लियर बात है, ठीक है, ये बताना फर्ज था हमारा। ओके, अब चलिए यहाँ पे बात करते हैं, पिच बैटिंग फ्रेंडली है, फास्ट बॉलर को सपोर्ट है।
260 रन बता रहे हैं कि लग जाएगा। मतलब जाहिर सी बात है दोनों टीम्स तो टॉप ही हैं, इसमें तो कोई किसी को डाउट होना नहीं चाहिए। बैटिंग फ्रेंडली पिच है, फास्ट बॉलर को सपोर्ट है। यहाँ पे जो प्रॉपर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पे जो भी अभी मैचेस रिसेंट पे खेले जा रहे हैं ओडीआई के मैचेस, उसमें आपने क्या देखा? उसमें आपने ये देखा कि यहाँ पे 126 रन इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया बना के हार गई थी पिछले मैच के अंदर। आई थिंक एक मिनट, इंग्लैंड जीत गई थी पिछले मैच के अंदर, ठीक है जी, क्योंकि इंग्लैंड बुरे तरीके से विकेट ले रही थी पिछले मैच के अंदर। अब बात करेंगे तो इससे पहले ऑस्ट्रेलिया नहीं बल्कि इंग्लैंड ही जीता था, 24 तारीख को भी, 27 तारीख को भी वैसा ही हुआ। तो स्कोरिंग हो रहे हैं, स्कोरिंग के ऊपर डाउट नहीं है, दो सौ तीन सौ रन आराम से लग रहे हैं, मतलब इसमें ये नहीं है। लेकिन ऑस्ट्रेलिया का एक बुरा सिचुएशन ये है कि विकेट अभी लूज कर रही है और विकेट थोड़ा कम लूज कर रही है इंग्लैंड। अभी तो इंग्लैंड वाले अपने आ, अच्छे कमबैक कमबैक कर रहे हैं। अब चलिए यहाँ पे डायरेक्टली बात करेंगे, हम लोग ज़्यादा रिकॉर्ड्स के ऊपर नहीं जाएंगे क्योंकि रिकॉर्ड्स यहाँ पे कुछ काम नहीं करता दोस्त। आप खुद समझ सकते हैं ये मैच इतना ज़्यादा अनकंसिस्टेंट है, इतना ज़्यादा अनकंसिस्टेंट है जिसका कोई कल्पना नहीं। मिचेल मार्श ने पॉइंट नहीं दिया, अगले मैच में पॉइंट दे दिया। जब आपने लिया तो नहीं दिया, अगले मैच में दे दिया। ट्रेविस हेड को लिया आपने, आउट हो गया। स्मिथ को लिया आपने, कुछ पॉइंट ना दिया। आपने नहीं लिया तो पॉइंट दे दिया। जो बोल रहे हो वो बुरा लग रहा है अच्छा लग रहा है वो मैं नहीं जानता, लेकिन फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगा और बेहतर टीम मिलेगा। जितना आपने विनिंग देखा है ना, एक बार जाके टेलीग्राम पे देखिएगा, बेहतर टीम मिलता है, एक रैंक का टीम मिलता है आपको। जॉश इंग्लिस को देखे आप, पिछले मैच के अंदर लोगों ने लिया, धोखा देके चले गए। अभी भी सिलेक्शन होगा ऐसा तो है नहीं, लेकिन कम सिलेक्शन है अभी। लेकिन अब यही डिफरेंशियल प्लेयर आ सकता है, आ सकता है ना, लेकिन सिचुएशन के अकॉर्डिंग हम लोग उसे सेलेक्ट कर लेंगे, इसके ऊपर डाउट नहीं है, एक परसेंट नहीं। लबुसान को देखें आप, जब ना ले इसे, जब इसको ले रहे हैं ना दोस्तों, जब इसको ना लिए तो 211 पॉइंट बना के चला गया, बेस्ट कैप्टन। और जब इसको लेते जा रहे हैं, लेते जा रहे हैं, इस मैच में चलेगा, इस मैच में चलेगा, किसी मैच में नहीं चल रहा। आप खुद देखिए, इसे कहते हैं अनकंसिस्टेंट। आप देखें इसको, ये शुरुआत में ना चला, लोगों ने ना लिया, चल गया, लोगों ने ले लिया, चल गया, लोगों ने ले लिया कि भैया अब तो दो मैच चल ही गया है, बहुत खतरनाक, अब इसमें भी ले लेते हैं, तो आके हक दिया। तो इसे अब आप क्या बोलोगे, आप बताओ, इसे पूरा पूरा आप बोलोगे अनकंसिस्टेंट। अब आप देखें यहाँ पे मिचेल स्टार्क तो पॉइंट ले रहा था, नो नो डाउट अभी भी ले सकता है, लेकिन पिछले मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया था। हैजलवुड एक टॉप प्लेयर के लिस्ट में मैं रखना चाहूँगा, ये बंदा विकेट ले रहा है, ठीक है, उतना भी ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन एडम जम्पा तो आंख मूंद के कह सकते हो कि बंदा ऐसा है जो विकेट लेता है। पॉट्स को देखें आप, एक मैच के अंदर विकेट ले रहा है, एक मैच के अंदर गायब है। ये सारा चीज़ आप देख रहे हैं, तो फिर किस पे भरोसा किया जाए, ऐसे ऐसे दोगले लोग हैं तो <laughs> आपके टीम के लिए। इनको नहीं बोले, बेचारा मासूम मासूम लोग हैं भाई, किस पे भरोसा किया जाए फिर। इतने अच्छे अच्छे मतलब आपके टीम में आप प्लेयर ले रहे हो, वो नहीं चल रहे, तो नुकसान तो आपको एट द एंड हो रहा है, बहुत बुरा लगता है। कभी कभार तो गाली भी आता है। सच बताना, अकेले में गाली देते हो कि नहीं, पीस सॉल्ट आउट हो जाएगा तो, अगर कैप्टन था आपका तो इसको गाली दोगे क्या नहीं, दे दोगे गाली? पैसा जाता है ना दोस्त, अच्छे अच्छों की अच्छे अच्छों की नीयत बदल जाती है।
चलिए कोई ना, समझदार लोग खैर ऐसा नहीं करते, कुछ लोग होते हैं हाइपर हो जाते। चलिए देखिए, सौ बात का एक बात, आ, आपके लिए पी सॉल्ट तो कुछ मैच के अंदर किए नहीं, तो मैं तो इतना प्रेफर नहीं करूँगा अभी फ़िलहाल। तो ये भी प्लेयर एक है और जॉश इंग्लिस भी है, स्मिथ भी है। तो स्मिथ तो अनकंसिस्टेंट है, लेकिन अभी इस तरीके से खेल रहे हैं कि मतलब अब भरोसा करना ही पड़ेगा, क्योंकि कुछ खास कुछ खास ना होते हुए भी बहुत खास हो रहे हैं, कैचेस वैचेस ले रहे हैं। इसीलिए मैं मानता हूँ कि स्मिथ का सिलेक्शन ज़रूरी है और ख़ास करके टीम प्रॉपर चांस भी दे रही है खेलने के लिए, और ख़ुद देखिए कैचेस से भी पॉइंट दिया है मैच के अंदर। <coughs> इसीलिए मैं इंपॉर्टेंट भी लेके चल रहा हूँ। लेकिन दिल से बता रहा हूँ कि ये जो दो प्लेयर है ना लाइन से, ये देख रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है यार। बट अभी मैं किस तरीके से छोड़ूँ मुझे खुद समझ नहीं आ रहा है, बट चलो कोई ना, छोड़ दिया। फाइनल नहीं है वो, फाइनल टेलीग्राम पे होगा, टेलीग्राम पे। ट्रेविस हेड को तो लेना पड़ेगा, पिछले मैच के अंदर इन्होंने पॉइंट भी दिया, ऐसा है नहीं कि पॉइंट ना दिया। पिछले मैच के अंदर इन्होंने बैटिंग से पॉइंट दिया है, बहुत हार्ड हिटर है, सीवीसी के लिए एक बेहतर विकल्प भी हो सकते हैं। स्मिथ की बात करें, स्मिथ को यहाँ पे लोगों ने इग्नोर किया है और मैं मानता हूँ कि अच्छे कर रहे हैं अभी फिलहाल तो, लेकिन फिर भी किसी मैच के अंदर आ रहे हैं, किसी मैच के अंदर नहीं आ रहे, तो ये थोड़ा सा एक नुकसानदायक बात है। एक डिफरेंशियल आ सकते हैं यार, वो तो हम लोग फाइनल आपको बता देंगे, उसको लेकर के आपको निश्चिंत रहना है, बिल्कुल निश्चिंत रहना है, ठीक है। Okay, Mitchell Marsh, Mitchell Marsh आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है। लबुसा की बात करें, ये आपके लिए मैं बता दूं बैटिंग बॉलिंग दोनों ही करते हैं और किसी मैच के अंदर डिफरेंशियल आ सकते हैं, फिलहाल मैं नहीं ले रहा हूँ। मिचेल मार्श तो लबुसान दोनों में से किसी एक को लेकर चलना, आप इस बात का हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। डकेट, बेन डकेट को तो लेकर चलना पड़ेगा, क्योंकि एक मैच के अंदर दिया था, दो मैच के अंदर धोखा, तीसरे मैच के अंदर धोखा, है ना, और चौथे में आके चौका। हैरी ब्रुक इज इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छे खेल रहे हैं और मैं मानता हूँ रन स्कोरिंग करने में अच्छे प्लेयर हैं। Glenn Maxwell, Livingstone, Cameron Green unavailable है इस मैच के लिए। तो जैक्स की बात की जाए, देखिए बहुत टॉप प्लेयर, बैटिंग बॉलिंग दोनों ही कर रहे हैं, लेकिन दिल तोड़ देते हैं यहाँ से आके भाई कि एक मैच के अंदर पॉइंट दिया, एक मैच के अंदर नहीं। तो ये थोड़ा सा ना लोगों को भी बुरा लगता है कि भाई हर एक प्लेयर ऐसा ही कर रहा है, एक मैच के अंदर पॉइंट दे रहा है, एक मैच के अंदर पॉइंट नहीं दे रहा है, तो बेचारों को बुरा लगता है कि क्यों ना बुरा लगे भाई। आप खुद सोचो, आप अपने प्लेयर को ले रहे हो टीम के अंदर, उसमें से पाँच पॉइंट इस मैच के अंदर दिए थे, इस मैच के अंदर दिए ही नहीं, पाँच प्लेयर, तो बुरा लगेगा ना दोस्त। अब मान लीजिए आपने जैक्स को लिया, जैक्स ने उस मैच के अंदर धोखा दे दिया, अब आप खुद दिल से बताना एक बात को, ठीक है। स्मिथ को बहुत लोगों ने लिया, धोखा दे दिया, पिछले मैच के अंदर किया था तो, तो भाई ऐसा बुरा लगता है। मान लीजिए डकेट को तो बहुत सारे लोगों ने नहीं लिया था पिछले मैच के अंदर, और वैसा ही हुआ, वो चल गया मैच के अंदर, यही होता है, ठीक है। तो अब क्या ही किया जाए। मिचेल मार्श देखिए, धोखा पे धोखा, फिर चौका, चलिए कोई बात नहीं। तो फिलहाल के लिए आपके लिए जैक्स के तरफ आप लोग नजरिया रख सकते हो, मैं फिलहाल के लिए जैक्स को लॉक कर रहा हूँ, मैं लेके चलूँगा, ठीक है। बेथल तो इंपॉर्टेंट है भाई, हर मैच के अंदर कुछ ना कुछ किया है और मैं मानता हूँ हर मैच के अंदर कुछ अच्छा किया है।
ठीक है, इधर थोड़ा सा डैमेज किया अपने आप को, थोड़ा डैमेज कर दिया है, तो इसके ऊपर थोड़ा सा हमारा नज़रिया जो है अभी बदल सकता है, बट फिलहाल के लिए मैं वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग मैं लेके चल सकता हूँ जी। एडम ज़म्पा इंपॉर्टेंट, मिचेल स्टार्क की तरफ हम लोग देख सकते हैं, लेकिन हैजलवुड एक बेहतरीन ऑप्शन है, but Mitchell Starc is important and इनको तो लेना पड़ेगा, और नहीं तो यहाँ पे आपके लिए ये ये ऑप्शन है, बेहतरीन ऑप्शन जो हर मैच के अंदर कुछ ना कुछ किया है। तो मैं तो फिलहाल के लिए इनके तरफ ही जा रहा हूँ। पॉट्स भी एक बेहतरीन ऑप्शन, तो पॉट्स के ऊपर भी नज़रिया आपका होना चाहिए। हालांकि मेरा नज़रिया है, बहुत टैलेंटेड प्लेयर्स हैं, मैं फ़िलहाल के लिए ऐसे ही जस्ट ना कि बिल्कुल एकदम कंफर्म की दे दिया हमने, देखिए ये तो पूरा टीम बन के रेडी हो गया, ऐसा है नहीं दोस्त, क्योंकि यहाँ पे कैपेबल है ये, आप जाहिर सी बात देख रहे हो, दोनों ही कैपेबल हैं, यहाँ पे भी दोनों कैपेबल है खेलने में, यहाँ पे भी तीनों लाइन से देख रहे हैं अच्छे ही हैं, तो कोई बुरा दिख नहीं रहा, जाहिर सी बात है, ये आप भी जानते हो, हम भी जानते हैं। अब दिक्कत है कहाँ से, तो आपको चलिए दिक्कत दिखाते हैं हम। एक डकेट को हटाते हैं हम लोग। अब आप देखिए, एक प्लेयर जो बहुत टैलेंटेड है, ये लाइन से आपको जो प्लेयर दिख रहे हैं, आपको लगता है ऐसा कि कोई प्लेयर इसमें बुरा परफॉर्म करेगा? ऐसा नहीं है। एबट भी एक बेहतरीन प्लेयर माने जाते हैं, बट फिलहाल के लिए कुछ अच्छे नहीं कर पाए। टी ट्वेंटी में अच्छे करते हैं, टी ट्वेंटी में अच्छे करते हैं। हैजलवुड एक टैलेंटेड प्लेयर है, इस बात का ध्यान रखना। यहाँ लाइन से जो तीनों प्लेयर दिख रहे हैं ना दोस्त, ये आग लगाने वाले हैं, ये भी कोई कम नहीं है। तो आप देखिए कोई ऐसा प्लेयर दिख रहा है एक दो को छोड़ के, एक एक दो छोड़, एक को छोड़ के, एक दो को छोड़ के, चलो एक दो, बाईस प्लेयर खेल रहे हैं यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे प्लेयर कितने खेलने वाले हैं खुद देख लो आप, वर्ल्ड क्लास प्लेयर है सारे के सारे, ओडीआई है। इसीलिए टी ट्वेंटी होता ना तो थोड़ा सा हजम हो जाता है, लेकिन ओडीआई है ना तो थोड़ा सा ही अलग फॉर्मेट हो जाता है। इसमें इसमें वो पॉइंट दिया, इसमें वो पॉइंट दिया, इसमें वो पॉइंट दिया, अलग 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 होता है। बाप बोलो कितना ज़्यादा कन्फ्यूजन है। वो सारा चीज़ टेलीग्राम पे मिल जाएगा, आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है। फाइनल टीम टेलीग्राम पे आ रहा है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जल्दी से आइए टेलीग्राम पे, टीम आपके लिए रेडी है, बस आपको लगाना है और एंजॉय करना है। Thank you so much for watching this video.